नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Mr. Tech Alfa पर। उम्मीद है आपके साथ आपका पूरा परिवार स्वस्थ और सुखी होगा। दोस्तों, आजकल टेक्नोलॉजी इतनी अपडेट हो गई है कि हर काम के लिए तरह तरह के गैजेट मिल जाते हैं, लेकिन सस्ते गैजेट ढूंढना बहुत ही टफ काम है। इसलिए हम लाए हैं आपके लिए ऐसे स्मार्ट गैजेट जो कि मात्र 500 रुपए के नीचे मिल जाएंगे। वीडियो पूरा देखें, क्या पता कौन सा गैजेट आपके काम का हो। और अगर आपको टेक्नोलॉजी के बारे में अपडेट रहना है तो Mr. Tech Alfa channel को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको टेक्नोलॉजी से जुड़ी जानकारी मिलती रहे। नंबर 10 पर है ये वायरलेस मोशन लाइट। दोस्तों, आपके घर पर कुछ ऐसी जगह तो जरूर होंगी जहां पर लाइट की जरूरत तो बहुत ही होती है, पर बहुत कम समय के लिए, जैसे सीढ़ियां हो गई, अलमारी हो गई और भी बहुत सी ऐसी जगह होती हैं। इन जगहों के लिए स्विच को बार बार चालू बंद करना पड़ता है, जिससे मजा नहीं आता। तो आप इस मोशन लाइट को लगा लीजिए, इसमें आपको कोई बटन चालू बंद नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही ये कोई मोशन डिटेक्ट करेगा, इसकी लाइट ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। और अगर इसे मोशन डिटेक्ट होना बंद होता है तो 20 सेकंड के बाद लाइट बंद हो जाएगी। इसका इंस्टॉलेशन भी बहुत ही आसान है, चाहे आप इसको डबल टैप की सहायता से लगा सकते हो या फिर इसके साथ दिए गए हुक को दीवार पर लगाकर उस पर लगा सकते हो। ये USB cable से चार्ज होता है और इसका बैटरी बैकअप भी अच्छा खासा है, जो कि लगभग 12 घंटे तक चल जाती है। नंबर 9 पर है ये स्मार्ट मॉप क्लीनर। दोस्तों, हम सभी ने देखा होगा कि जब भी घर पर हमारी माँ या कोई भी पोंछा लगाते हैं तो पहले पोंछे को पानी में डुबाना पड़ता है, फिर उसको निचोड़ो, उसके बाद पोंछा लगाया जाता है, जिससे छोटे से काम के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ती है और कमर में दर्द तक हो जाता है। तो इसी से निजात पाने के लिए हम लेकर आए हैं ये स्मार्ट मॉप क्लीनर। इसके पोंछे को पानी में बार बार नहीं डुबोना पड़ेगा। इसी के ऊपर एक बोतल लगी है जिसमें एक बार आपको पानी भरकर इसमें लगा देना है और फिर जहां चाहो वहां पर पानी से स्प्रे करते जाओ और पोंछा लगाते जाओ। इसको आप 360 एंगल पर घुमा सकते हैं, जिससे आसानी से सफाई की जा सकती है। ये इतना कंफर्टेबल है कि इससे तो किसी की भी कमर में दर्द नहीं होगा। इसे आप अपनी माँ के लिए भी ले सकते हो, वो ये देखकर आपसे बहुत खुश हो जाएंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर 8 पर है ये Glow Tape. दोस्तों, ये टैप एक ऐसे मटेरियल से बना है जिससे इस पर कुछ समय तक लाइट पड़े तो ये एक तरह से चार्ज होकर काफी समय तक ग्लो करते रहते हैं, जो कि लाइट बंद होने के बाद बहुत ही सुंदर लगते हैं। इससे आप अपने घर को तरह तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। इनकी चिपकने की शक्ति भी अच्छी खासी होती है, जिससे एक बार लगने के बाद ये निकलने वाले नहीं है। और ये वाटरप्रूफ भी है, जिससे आप इनको बाथरूम जैसी जगहों पर भी आराम से यूज कर सकते हैं। ये टेप के साथ और भी शेप में आते हैं, जिनको आप अपने घर में लगाकर घर को सुंदर सा सजा सकते हो। नंबर 7 पर है ये रिचार्जेबल फ्लाइंग टॉय। दोस्तों, इस गैजेट से आप किसी की भी बोरियत को दूर कर सकते हो। ऐसे ये बच्चों के लिए बनाया गया था, लेकिन इससे बच्चों के साथ साथ बड़े भी खेल लेते हैं। इसमें RGB light के साथ एक बड़ा फैन दिया गया है, जो कि इसकी उड़ने में मदद करता है। ये एक रिचार्जेबल उड़ने वाला टॉय है, जिसमें रंगीन लाइट भी लगी है और ये जब उड़ता है तो वास्तव में बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये एक बहुत ही अच्छे ड्यूरेबल मटेरियल से बना है, जिससे ये छोटी मोटी चोट से नहीं टूटेगा। ये गैजेट भी आपको Amazon पर आसानी से मिल जाएगा और इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर 6 पर है ये 3D pen. दोस्तों आपने 3D printing machine के बारे में तो जरूर सुना होगा, जो कि किसी भी 3D shape को बना सकती है। ये पेन भी उसी की तरह काम करता है। इससे आप 3D shape में कुछ भी डिजाइन बना सकते हो। ये बिजली से ऑपरेट होता है और इसमें रिफिल यूज होती है जो कि पिघलकर बाहर आती है और जिससे आप कोई भी शेप बना सकते हो। इसकी रिफिल आपको इसी के साथ मिल जाती है और मार्केट में भी आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों ये गैजेट आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। लिंक आपको सभी गैजेट का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे आपको खरीदने में आसानी हो। नंबर 5 पर है ये Modular Hang. दोस्तों सभी के ज्यादातर छोटे घर या फिर फ्लैट्स में सबसे ज्यादा दिक्कत होती है तो वो है कपड़े सुखाने की। जगह न होने के कारण कपड़ों को बालकनी में इधर उधर रस्सी में बांधकर डाल दिया जाता है और कभी कभी तो रेलिंग पर ही डाल देते हैं, जिससे वो पूरी जगह बहुत ही अजीब सी लगती है। इसलिए इस परेशानी से छुटकारा पाने के लिए हम लेकर आ गए हैं ये Modular Hang. इसके दोनों हुक को ड्रिल करके दीवार पर लगा देना है और इसकी रस्सी को हुक में लगा देना है और बस आप इस पर आसानी से कपड़े सुखा सकते हो। इसकी रस्सी को आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हो, जिससे आपकी दीवार की दूरी पर ये आसानी से लग जाए। और ये हैवी ड्यूटी मटेरियल से बना है, जिससे ये काफी वजन तक उठा सकता है। नंबर 4 पर है ये Flora Plant Light. दोस्तों इसकी मदद से आप अपने घर की डेकोरेशन में चार चांद लगा सकते हैं। इसके पत्तों में काफी LED light लगे हैं जिनमें RGB light का ऑप्शन है और इसकी लाइट बहुत ही स्लो मोशन में ग्लो करती है, जिससे ये बहुत ही कूल लगता है। इसको इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे इसके पत्ते दिन में एकदम रियल लगते हैं। इसके कलर को आप अपने मूड के हिसाब से चेंज कर सकते हैं और इसको आप अपने मोबाइल से कनेक्ट करके भी ऑपरेट कर सकते हो। इसमें आपको म्यूजिक मोड भी मिल जाता है, जिससे ये म्यूजिक की बीट पर अपना कलर चेंज करता है। ये आपको छोटे और बड़े दोनों साइज में मिल जाएगा, तो आप अपने घर या रूम के साइज के हिसाब से इसे आसानी से खरीद सकते हैं। नंबर 3 पर आता है ये सोलर हेलीकॉप्टर परफ्यूम। दोस्तों अगर आपके कार का डैशबोर्ड खाली खाली सा रहता है और कार में अजीब सी बदबू भी आती रहती है तो ये गैजेट आपको ले ही लेना चाहिए। ये गैजेट आपके डैशबोर्ड की शोभा तो बढ़ाएगा, साथ में एक अच्छी खुशबू भी देता है। इसमें एक सोलर पैनल लगा है, जिससे हेलीकॉप्टर में लगा मोटर इसके पंखे को लगातार घुमाता रहता है और इसी के नीचे आप एसेंशियल ऑयल या इत्र को डाल सकते हैं, इससे उसकी महक भी गाड़ी में आती रहती है। और जब इस हेलीकॉप्टर का पंखा घूमता है तो वो बहुत ही जबरदस्त लगता है। वैसे ये कार के लिए ही बना है, लेकिन आप चाहो तो इसको अपने घर पर भी यूज कर सकते हो। ये आपके घर पर भी पूरा काम करेगा, लेकिन इसको ऐसी जगह लगाना होगा जहां पर इसे धूप मिलती रहे। नंबर 2 पर है ये Decorative Wall Mirror. दोस्तों ये गैजेट अभी बहुत ट्रेंडिंग पर है। इसको अभी आपने बहुत सारे यूट्यूबर को अपने बैकग्राउंड में यूज करते हुए देखा होगा। ये मिरर सिर्फ डेकोरेशन के लिए ही इस्तेमाल होता है। इसमें आपको छोटे छोटे साइज के कई हेक्सानोरिक शेप के मिरर मिलते हैं, जिसको आप अपने हिसाब से अपने दीवार पर लगा सकते हैं। इसके साथ भी आपको काफी डिजाइन मिल जाते हैं, जिससे आपको अलग अलग तरीके से अपनी वॉल को सजाने में आसानी होती है। नंबर 1 पर है ये बॉन्डिंग पेन। दोस्तों पिछले गैजेट में हमने आपको 3D pen के बारे में बताया था, जो कि सिर्फ चीजों को बनाने में मदद करता है, लेकिन इस पेन से आप किसी भी टूटी चीज को आसानी से जोड़ सकते हैं। ये मेटल पर थोड़ा कम काम करता है, लेकिन ये प्लास्टिक, ग्लास, रबर आदि पर बहुत ही अच्छे से काम करता है। इसके अंदर एक ग्लू दिया गया है जिसको टूटी हुई जगह पर साफ करके लगा देना है और इसी पेन के पीछे लगी यूवी लाइट को जलाकर ग्लू को सुखा देना है। यूवी लाइट पड़ने के बाद ये ग्लू बहुत ही मजबूती से जॉइंट को चिपका कर रखता है और इसका लगा जॉइंट हीट और वाटरप्रूफ है, जिससे आप इसे किसी भी कंडीशन में यूज कर सकते हो। इसका ग्लू खत्म हो जाने के बाद आप इसको आसानी से दोबारा परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको कौन सा गैजेट पसंद आया कमेंट में जरूर बताएं और आपको अगली वीडियो में कैसे गैजेट चाहिए वो भी हमें लिखें। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।